हाँ हाँ पक रहा था। गिल्ला तोड़ दी थोड़ा थोड़ा ना।
मैं विजय फौजी। चलिए आज हम ब्लॉग में बात करते हैं।
नमस्कार दोस्तों, मैं विजय फौजी आप सभी को मेरे ब्लॉग में स्वागत करता हूं। आज हम बात करेंगे, ये देख सकते हैं चीकू का पेड़ है मेरे घर में और ये चीकू तोड़ने लायक हो चुके हैं। और आज हम बात करेंगे इस ब्लॉग के अंदर में चीकू देख सकते हैं यहाँ पे तीन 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 एक एक जगह लग रहे हैं। तो अगर चाहे आपके घर में भी चीकू का पेड़ है और उस पर चीकू नहीं आ रहे हैं तो एक काम कीजिएगा, सबसे पहले आप इसकी गुड़ाई करके भैंस के जो गोबर का खाद है वो डालिए। ये देख सकते हैं, अभी इनको तोड़ने के बाद में सीधा पानी में डालिए और इनको धोइए। आज हम बात करेंगे इस ब्लॉग में चीकू के पेड़ से तोड़ने के बाद में फल कैसे आते हैं और पकाए कैसे जाते हैं। तो ये देख सकते हैं आपके सामने चीकू का पेड़ है और इस पर कितने मोटे मोटे चीकू लगे हैं। आज हम इनको तोड़ के और आज इनको पकाएंगे। ये तीन से चार दिन में पक जाते हैं। वो पकने का भी हम आपको बताएंगे किस प्रकार से इसको पकाए जाते हैं। तो बात कर रहे थे हम इसमें चीकू के ग्रोथ की। तो आप इसमें क्या कीजिएगा, सरसों की खल होती है, खल लीजिए, देसी भैंस का गोबर का खाद पुराना, और जो चाक जिस पे लिखते हैं बोर्ड के ऊपर में जिस चाक से लिखते हैं वो चाक दो तीन मिलाइएगा और इसके जड़ों के अंदर में दो तीन दिन में भिगो के उसको डाल दीजिएगा। इतना फल आएगा, इतना फल आएगा, आपको गारंटी से बोलता हूँ कि बहुत ज़्यादा फल आएगा इसमें। तो ये देख सकते हैं मोटे मोटे फल लगे हुए हैं। आज हम इनको तोड़ के आज अभी पकाएंगे क्योंकि उसमें से कुछ तैयार हो चुके हैं। चीकू को पेड़ के ऊपर भी पक जाता है पर उसके अंदर में टाइम लगता है, और आप ऐसे तोड़ के इसको डाल के पकाओगे तो ये जल्दी पक जाता है। तो हम बात कर रहे हैं आज चीकू के पेड़ के कैसे पकाते हैं इसको। तो अभी चीकू को तोड़ के धुलाई कीजिए, सूखने के बाद में क्या कीजिए, एक पेटी लीजिए, कार्टून लीजिए, पुराने अखबार लीजिए और पुराने अखबार में डाल के इसको रख दीजिए दो तीन दिन के लिए। दो तीन दिन के बाद में बिल्कुल तैयार हो जाते हैं ये। और दोस्तों आपके घर में पेड़ है और अगर जब चीकू नहीं आ रहे हैं तो जो मैंने बताया है वो कार्य कीजिए, पूरा फल पूरा फल देगा आपका चीकू। ये देखिए इसमें कितने तीन तीन चार चार एक एक जगह जगह पे लग रहे हैं। और दोस्तों मेरे ब्लॉग आपको कैसे लगते हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। जो मैंने आपको इस ब्लॉग में बताया है वो कैसा लगा, और मैं आपको दिखा रहा हूँ किस प्रकार से हम लोग पेटी में इसको पकाते हैं। तो ये देख सकते हैं आप, अखबार डाल के मैंने इनको रख दिया है और आपके सामने ही अखबार डाला है, पेटी लिया है, इसके अंदर में मैंने इनको ढक के रख दूंगा। तीन दिन के बाद में ये चीकू पक जाएंगे पूरी तरीके से। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा ब्लॉग कैसा लगा आपको कमेंट करके ज़रूर लिखिएगा। जय हिंद।